भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और वर्तमान में विकेटकीपर बल्लेबाज और भारतीय टीम के सदस्य महेंद्र सिंह धोनी Ranchi पहुंच चुके हैं। Ranchi पहुंचते ही एक बार फिर से उनके संन्यास को लेकर चर्चा जोरों से शुरू हो गई है, क्योंकि वर्ल्ड कप मैच के दौरान ही यह चर्चा काफ़ी जोरों से थी कि महेंद्र सिंह धोनी संन्यास ले सकते हैं। उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी के कोच KesavBanrjee ने जब एबी न्यूज़ से खास बातचीत में यह बताया था कि धोनी के माता-पिता चाहते हैं कि धोनी अब संन्यास ले ले, क्रिकेट से दूर हो जाएं और उनके माता-पिता यानी उनके साथ वो समय बिताए। वर्ल्ड कप खेलने के बाद धोनी फिलहाल Ranchi पहुंच चुके हैं और अभी जो आने वाले दिनों में वेस्टइंडीज़ का दौरा होना है उसमें महेंद्र सिंह धोनी का चयन भी नहीं हुआ है। तो ऐसे में धोनी अभी बहुत लंबे वक्त तक Ranchi में अपने माता-पिता के साथ रह सकते हैं और इस दौरान अपने संन्यास को लेकर उनसे चर्चा भी करेंगे। एबी न्यूज़ से खास बातचीत के दौरान जिस तरह से KesavBanrjee ने यह दावा किया था कि उनके माता-पिता चाहते हैं कि वो उनके साथ रहे, इस बात को लेकर जैसा कि उनके कोच KesavBanrjee ने यह दावा किया था कि उनके माता-पिता से इनकी हल्की बहस भी हुई थी, क्योंकि कोच चाहते हैं कि धोनी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक खेले, उसके बाद संन्यास ले, लेकिन उनके माता-पिता चाहते हैं कि उम्र काफ़ी हो गई है, धोनी की उम्र नहीं बल्कि उनकी माता-पिता की उम्र काफ़ी हो गई है, इसलिए उनके साथ उनका बेटा यानी कि धोनी कुछ समय बिताए, क्योंकि इतने बड़े घर में वो अकेले रहते हैं और मन नहीं लगता। और धोनी जब बाहर खेलते हैं तो इस दौरान साक्षी और उनकी बेटी जीवा भी उनके साथ बाहर चली जाती है, इसलिए वो अकेला महसूस करते हैं। तो अब चाहते हैं कि धोनी घर में समय बिताए, यानी क्रिकेट की दुनिया से फिर से अपने घर की दुनिया में आए, परिवार की दुनिया में आए, माता-पिता के साथ समय बिताए। तो धोनी अब Ranchi पहुंच चुके हैं और Ranchi पहुंचने के बाद इसलिए यह चर्चा जोरों से शुरू हो गई है कि धोनी संन्यास ले सकते हैं या फिर संन्यास पर अपने माता-पिता से विचार कर सकते हैं, क्योंकि उनके माता-पिता का बयान तो नहीं आया था, लेकिन उनके माता-पिता का बयान उनके कोच के हवाले से मीडिया में जरूर आया था। और एबी न्यूज़ यानी कि हमने ही आपको सबसे पहले बताया था कि उनके माता-पिता चाहते हैं कि धोनी अब क्रिकेट से दूर हो जाएं। तो एक दो दिनों में यह साफ हो जाएगा कि धोनी का अगला निर्णय क्या होगा।